हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं Jaf Shamsi यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा LG air conditioner में CH-38 का एरर क्यों आता है, एयर कंडीशनर में लो कूलिंग प्रॉब्लम क्यों होती है। LG air conditioner आप देख सकते हैं इस वक्त ये यूनिट चलते चलते बंद हो गया है और इसने एरर देना शुरू कर दिया है CH-38। जैसे यहाँ पर देख रहे हैं ये बिलिंग कर रहा है, थोड़ी देर ये चलता है यूनिट, कूलिंग भी हो रही होती है लेकिन कोई खास कूलिंग नहीं होती, लो कूलिंग प्रॉब्लम है ये। ये एरर इसी वजह से आता है कि जब एयर कंडीशनर के अंदर लो कूलिंग प्रॉब्लम आ जाए तो CH-38 error आना शुरू हो जाता है। ये एरर क्यों आता है मैं आपको आउटडोर पे बताता हूँ। तो हम जैसे यहाँ पर आउटडोर में हैं, बेसिकली ये एरर जो है इसके अंदर लो रेफ्रिजरेंट प्रेशर जब हो जाए, यानी कि गैस की मिकदार कम हो जाए, उसकी क्वांटिटी कम हो जाए, तो ये एरर आना शुरू हो जाता है। तो या तो इस यूनिट में लीकेज होगी जिसकी वजह से ये गैस निकल गई है, कम है गैस, तो इसी वजह से यूनिट चलता है थोड़ी देर में, आ, उसके बाद ये एरर देना शुरू कर देता है। तो सिंपली आपने क्या करना है, आपके नॉलेज में होना चाहिए, जब भी कोई टेक्नीशियन इस सिस्टम को या इस एरर को देखने आए, सही करने आए, तो आपको पता होना चाहिए कि ये एरर गैस प्रेशर की वजह से आता है। तो सिंपली आपने इस यूनिट के अंदर आपने रेफ्रिजरेंट चार्ज करवाना है, लेकिन उससे पहले इसका लीकेज फैक्टर जो है वो दूर करना है, उसको रिपेयर करवाना है, उसकी लीकेज बंद करवानी है, फिर इसको प्रेशर टेस्टिंग करनी करवानी है आपने। उसके बाद यूनिट के अंदर, एसी के अंदर गैस को चार्ज करवाएं, 100% ये एरर रिजॉल्व हो जाएगा और यूनिट प्रॉपर कूलिंग करना शुरू कर देगा। तो सिंपली इस वीडियो में मैंने आपको बताया CH-38 low cooling problem LG air conditioner में। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you very much.